हेलो, कैसे हैं आप लोग। चलिए आज मैं आप लोगों के साथ चना दाल का हलवा का रेसिपी शेयर करती हूँ। बहुत ही टेस्टी बनता है। अभी Shab-e-Barat भी आने वाला है तो अब तो लोग अपने अपने घरों में बनाते नहीं हैं ज़्यादा फेस्टिवल के टाइम में। पहले तो हर किसी के घर में बनता था। अब क्या होता ना कि जब मर्ज़ी होता है तब बना लेते हैं लोग। तो आज मेरा भी मन किया बनाने का, तो मैंने सोचा चलो बनाती भी हूँ और आप लोगों के साथ में इसकी रेसिपी भी शेयर करती हूँ। तो ये आधा केजी चना का दाल लिया है, इसको मैंने 3 से 4 घंटा भिगा करके फुला लिया है। आप चाहो तो किसी कढ़ाई में भी डाल करके इसको गला सकते हो, लेकिन कढ़ाई में क्या है ना, टाइम ज़्यादा लगेगा और कुकर में जल्दी हो जाएगा। आधा कप दूध डाला है, एक तेज़पत्ता, 2 छोटी इलायची। इसके ढक्कन को लगा करके इसमें 3 सीटी लगाना है। एक सीटी तो हाई फ्लेम पे लगा लेंगे और 2 सीटी बिल्कुल कम कर देंगे गैस के फ्लेम को, और 2 सीटी कम फ्लेम पे लगाना है हमें। तो इसे मैं गैस के ऊपर में रख दे रही हूँ। चना के दाल में मैंने सीटी लगा, तेज़पत्ता और इलायची दोनों को निकाल देना है। बहुत ही अच्छे से ये गल चुका है, देखिए। ये एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है मैंने, सारा चना का दाल इसमें डाल दूंगी। आपके पास में फूड प्रोसेसर नहीं है तो भी टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास में फूड प्रोसेसर है पर मैं नहीं कर रही हूँ। जिसके पास में फूड प्रोसेसर नहीं है तो उनके लिए मैं हाथ से ही करूँगी, और कैसे करना है वो भी मैं बताती हूँ। सिलबट्टे की भी ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह का मैशर लीजिए आप, जिसके जिसके पास में फूड प्रोसेसर है तो आप उसमें डाल दीजिए और 5 मिनट का काम 1 सेकंड में हो जाता है। थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा पर कोई नहीं, थोड़ा सा कर लेंगे इस तरह से। दाल अच्छे से गला हुआ है तो ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगा। अगर सिलबट्टा है तो सिलबट्टे पे पीस लीजिए, पर आजकल लोग बाहर रहने लगे हैं तो सिलबट्टा भी बड़ा मुश्किल से मिलता है घर में। तो ये दाल को हमें थोड़ा सा दरदरा रखना है। हलवा खाते टाइम में थोड़ा सा इसका दरदरापन आता है ना, वो अच्छा लगता है। बिल्कुल बारीक अच्छा नहीं लगता है। अगर आपको बारीक चाहिए तो बिल्कुल बारीक कर लेना। दाल को मैंने मैश कर लिया है अच्छे से। तो चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। गैस के ऊपर मैं एक कढ़ाई रख दिया है और इसमें मैं घी डाल रही हूँ 100 ग्राम के करीब। घी को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है। ये जो हमने दाल को मैश करके रखा था ये डाल देंगे। दाल और घी को दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दाल की भुनाई करने के टाइम में थोड़ा सा मेहनत लगता है। मैं इसमें 2 अंडा डालने वाली हूँ। बहुत ही टेस्टी बनता है, अंडा डाल करके ज़रूर बनाइए चना दाल का हलवा। अगर आप नहीं खाते हो तो स्किप कर देना, लेकिन खाते हो अगर तो ज़रूर एक बार ट्राई करो, बहुत अच्छा बनेगा। तो चना दाल के साथ साथ हमें अंडे को भी मिक्स करते हुए भून लेना है।
दाल भूनने का काम मेहनत वाला है, हाथ में भी दर्द हो जाता है, तो एक दो लोग मिल करके आप इस काम को कर सकते हो। अगर आपके हाथ में दर्द हो जाए तो दूसरे को बोल लीजिए थोड़ी देर भून ले वो, लेकिन भूनना बहुत अच्छे से है हमें दाल को। तो मैं भून लेती हूँ, उसके बाद फिर आपको दिखाती हूँ। 5 से 6 मिनट मैंने इसे स्लो फ्लेम पे भूंजा है। ये अभी थोड़ा सा एक दूसरे से अलग होने लगा है। एक बड़ा चम्मच और घी डाल रही हूँ। आधा केजी दाल है तो 250 ग्राम के करीब मैंने घी का यूज़ किया है। आप चाहो तो डालडा भी यूज़ कर सकते हो या घी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हो। ये दाल जैसे जैसे भूनता जाएगा वैसे वैसे कढ़ाई को छोड़ता जाएगा और पाउडर के जैसा होने लगेगा। हलवा का टेस्ट अच्छा चाहिए तो थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। दाल को जितना अच्छे से भूनोगे ना आप, हलवा उतना अच्छा टेस्टी बनेगा। आप चाहो तो बीच में फ्लेम को हाई भी कर सकते हो, मीडियम भी कर सकते हो, लेकिन नीचे चिपकना नहीं चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना है हमें। इसमें थोड़ा सा किशमिश डाल रही हूँ। आप नहीं डालना चाहते हो तो स्किप कर सकते हो, या और भी कोई ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हो तो वो भी डाल सकते हो, पर इसके साथ में किशमिश ही अच्छा लगता है। चना के दाल को अच्छे से मैंने भून लिया है, ये बहुत ही अच्छे से भुरभुरा हो गया है। तो इसमें मैं अभी 1 कप दूध डाल रही हूँ। आधा कप दूध मैंने उबालने के टाइम में डाला था। आधा केजी से थोड़ा सा कम दूध डाला है मैंने। मिक्स करेंगे अच्छे से और साथ में ही चीनी भी डाल देंगे। तो ये चीनी मैंने आधा गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। आप चाहो तो अपने हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हो। मीठा ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा ले लो, कम चाहिए तो कम ले लो। तो डाल दिया है मैंने चीनी और फ्लेम को अभी मैंने हाई कर दिया है। हाई फ्लेम पे इसे हमें भूनना है ड्राई होने तक। दूध और चीनी डालने के बाद ये वापस से लूज़ हो जाता है, तो इसे हमें 6 से 7 मिनट और हाई फ्लेम पे भूनना है कंटिन्यू चलाते हुए, जब तक कि ये ड्राई ना हो जाए। 1 से 2 ड्रॉप मैं ऑरेंज फूड कलर डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहो तो डाल सकते हो, नहीं तो स्किप कर सकते हो। मैंने 2-3 ड्रॉप डाल दिया है फूड कलर। ये ज़रूरी नहीं है, आप नहीं डालोगे तो भी चलेगा। हाफ टी स्पून छोटी इलायची का पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहो तो कोई एसेंस भी डाल सकते हो इसमें, प्योरा एसेंस भी डाल सकते हो या इलायची का एसेंस आता है वो भी डाल सकते हो।
हलवा को मैंने ड्राई कर लिया है। दूध और चीनी देने के बाद अच्छे से भून लिया है। तो हलवा बन करके रेडी है। ये प्लेट लिया है मैंने और इसमें थोड़ा सा घी लगा दिया है। इसी प्लेट में मैं हलवा डालूंगी और फैला लूँगी। इस तरह से प्रेस करके फैलाएंगे। थोड़ा सा मोटा रखना है, एकदम पतला नहीं करेंगे।
सभी साइड से मैंने फैला दिया है। तो ये थोड़ा सा कटा हुआ बादाम ले रही हूँ, इसे ऊपर से डालूँगी और इस तरह से दबा देंगे ताकि ये हलवा के साथ में अच्छे से चिपक जाए। और ये एडिबल पेपर ले रही हूँ, चांदी का बरक भी बोलते हैं इसे। ये ऊपर से डालूँगी, इससे हलवा देखने में बहुत खूबसूरत लगेगा। टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहो तो डाल सकते हो, नहीं तो स्किप कर देना। तो इसे अभी कट लगाना है, आप अपने हिसाब से कट लगा सकते हो। मैं इस तरह से कट लगा रही हूँ। कट लगाने के बाद इसे अच्छे से ठंडा कर लेना है।
अच्छे से ठंडा हो गया है और ये सेट हो गया है। तो चने का बर्फ़ी बन करके रेडी है। बहुत ही अच्छा बना है, ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट्स करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर करें। जो लोग नए हैं मेरे चैनल पर, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर करें। बनाइए और एंजॉय कीजिए। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। जितना ये खूबसूरत है उतना ही टेस्टी भी है खाने में। तो ट्राई कीजिए एक बार।